नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। इतिहास में पहली बार भारत के द्वारा बुल सीमन को इंपोर्ट किया जाएगा ब्राजील के देश से। जी हां, इंडिया जो कि वर्ल्ड का लार्जेस्ट Milk Producer है उसके द्वारा ये वाले इंपोर्ट को किया जाने वाला है, वो भी कोई छोटी मोटी मात्रा में नहीं। 40,000 डोजेज ऑफ बुल सीमन को इंडिया ब्राजील से इंपोर्ट करने वाला है। आप यहां पे देख पाएंगे लाइव मिंट की ये वाली खबर है, थोड़ी सी पुरानी है लेकिन बहुत रेलिवेंट है, इसीलिए कवर कर रहा हूं। India imports bull semen from Brazil in order to raise the milk production. बात करेंगे इस पूरी न्यूज के बारे में कि एग्जैक्टली कौन यहां पे इंपोर्ट कर रहा है, कारण क्या है इस इंपोर्ट के पीछे, आखिरकार इंडिया यहां पे टारगेट क्या कर रहा है, उसको भी समझने का प्रयास करने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है Annirudh. यदि आप हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए Telegram Channel के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले बताना चाहूंगा दोस्तों, आज से दो दिन के बाद 6 फरवरी शाम को 5 बजे आपको आना है नई Delhi के तालकटोरा स्टेडियम में, जहां पर इंडिया का लार्जेस्ट एवर UPSC Seminar होने वाला है, जिसमें कि आपको टॉप एजुकेटर्स के साथ और साथ में आपको कई आईएएस आईपीएस ऑफिसर से मिलने का मौका भी मिलने वाला है। इसमें एनरोल करने के लिए इस क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हैं, अदरवाइज नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आपको एक लिंक दिया हुआ है, उसके माध्यम से भी आप इस सेमिनार में आकर के एनरोलमेंट कर सकते हैं। ऑल राइट, सबसे पहले ब्राजील के बारे में कुछ बातें आपको बता दूं। साउथ अमेरिका के कॉन्टिनेंट में आपको ये ब्राजील का देश देखने को मिलता है एंड ऑब्वियसली ब्राजील एरिया के हिसाब से एक बहुत ही बड़ा कंट्री है। It is the fifth largest country by area and population के हिसाब से भी ये सेवन्थ मोस्ट पॉपुलस कंट्री देखने को मिल जाती है। ये जो यहाँ पे ब्राजीलिया आप देख पा रहे हैं ये इसकी राजधानी है, लेकिन इसकी जो सबसे ज़्यादा आबादी वाली सिटी है उसका नाम है साओ पोलो। अगर हम ब्राजील की बात करें तो एग्रीकल्चर के क्षेत्र में ब्राजील बहुत ज़्यादा आगे है। स्पेसिफिकली बहुत सारे एरियाज की बात करें तो शुगर केन हो गया, सोय हो गया, कॉफ़ी हो गया, ऑरेंज हो गया, इनमें ब्राजील वर्ल्ड का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है। जैसे हम शुगर की बात करते हैं तो वहां पे इंडिया लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, लेकिन शुगर केन के केस में ब्राजील दुनिया में लार्जेस्ट प्रोड्यूसर माना जाता है। नाउ न्यूज में क्या देखने को मिला है कि इंडिया के द्वारा ये import by the way already हो चुका है, बातचीत नहीं चल रही है, ये इंपोर्ट ऑलरेडी हमने कंप्लीट कर लिया है। India has imported 40,000 doses of bull semen from Brazil for the first time और एजेंडा हमारा ये है कि हम लोग मिल्क आउटपुट को बूस्ट करना चाहते हैं via the process of artificial insemination. ये वाला जो यहाँ पर इंपोर्ट है किसने कंडक्ट किया है? हमारी जो नेशनल बॉडी है जो कि इन सभी चीज़ों को ओवरसी करती है, the National Dairy Development Board, popularly called as NDDB.
इसके द्वारा बेसिकली इस बुल सीमन की डोजेस को इंपोर्ट किया गया है। और इसमें भी इनका जो टारगेट है वो मेनली जो इंडिया की नेटिव ब्रीड्स हैं गिर और कांकरेज, इनकी जो नंबर है इसको बढ़ाने का प्रयास यहाँ पे किया जा रहा है। बात करेंगे इसके बारे में। एनडीडीबी के बारे में आपको ब्रीफली बता दूं, एनडीडीबी दोस्तों ये वही वाली संस्था है जिसको कि वर्गीस कुरियन जी के द्वारा बनाया गया था, जिनको कि अक्सर इंडिया का मिल्क मैन भी कहा जाता है। गुजरात के आनंद में आपको इसका मुख्यालय देखने को मिलता है। और आपने पढ़ा होगा ऑपरेशन फ्लड के बारे में, जो कि इंडिया में बहुत लंबी देर तक चला था, जिसका परिणाम था कि इंडिया दुनिया का सबसे बड़ा मिल्क प्रोड्यूसर बना। तो ऑपरेशन फ्लड जो था वो एनडीडीबी के द्वारा ही कैरी आउट किया गया था, जिसको हम लोग पॉपुलरली वाइट रेवोल्यूशन का नाम भी दे देते हैं। और इवन जो मदर डेयरी का ब्रांड जो कि आप अक्सर देखते हैं तो वो भी एनडीडीबी के द्वारा ही यहाँ पे ऑपरेट किया जाता है। खैर, टॉकिंग अबाउट द न्यूज़, तो ये जो यहाँ पे बुल सीमन को इंपोर्ट करने का टास्क था ये बहुत ही मुश्किल टास्क था। यहाँ पर अगेन देखेंगे तो ब्राज़ील की एम्बेसी में जो एग्रीकल्चर के अटैचे हैं, जिनका नाम है एंजेलो डी क्यूरोज मॉरिशियो, इन्होंने कहा कि ये एक बहुत ही लंबा प्रोजेक्ट था, पिछले तीन चार सालों से इसको लेकर बातचीत चल रही थी, बल्कि मैं कहना चाहूँगा तीन चार नहीं छः सालों से बातचीत चल रही थी, लेकिन डिस्कशन में बहुत सारी बाधाएं सामने आ रही थी। अब जाकर के वो डिस्कशन सॉल्व हुई और अब जाकर के ये इम्पोर्ट हुआ है। बाधाएं क्या-क्या सामने आ रही थी? एनडीडीबी ने इस प्लान को पहली बार 2017 में सामने रखा था, लेकिन हुआ क्या, जैसे ही प्लान को सामने रखा तो इंडिया के जो कैटल ब्रीडर्स थे उनका ये कहना था कि अगर हम लोग ब्राज़ील से बुल के सीमन को मंगवाएंगे तो उस केस में जो इंडियन ब्रीड्स हैं वो यहाँ पे स्पॉइल हो सकती हैं। तो इसीलिए जो डोमेस्टिक हमारे कैटल ब्रीडर्स थे उनका ये मानना था कि ये सब चीज़ें जो हैं प्रॉब्लम खड़ा कर सकती हैं, हमारी जो डोमेस्टिक ब्रीड्स हैं वो यहाँ पे स्पॉइल हो सकती हैं। लेकिन एनडीडीबी ने अपने डिसीजन को जस्टिफाई किया। काफ़ी इंटरेस्टिंग है, ध्यान से सुनिएगा। बेसिकली क्या हुआ था, हम यहाँ पे बात कर रहे हैं गिर जो हमारी काउ की ब्रीड है। गिर की जो ब्रीड है, जैसा इसका नाम है, ये आपको गुजरात के गिर वाला जो इलाका है वहीं देखने को मिलती है। गिर वाले जो इलाके में ये वाली काउ देखने को मिलती है, 18वीं सेंचुरी में जो भावनगर के महाराजा थे, वहीं पे आसपास आने वाला इलाका भावनगर है, उन्होंने ब्राजील को कुछ गिर काउस थी जो कि गिफ्ट करी थी। तब से लेकर अभी तक ब्राजील ने उन काउस को प्रिजर्व किया है। मतलब कि जो गिर काउस की ओरिजिनल ब्रीड है जो कि इंडिया में पाई जाती थी, वो अभी भी ब्राजील में प्रिजर्व करी गई है। एंड ओवर द ईयर्स, पिछले 200 सालों के अंदर जो गिर काउ जो ब्राजील में देखने को मिलती है वो बहुत पॉपुलर हो चुकी है।
क्योंकि वो एक्सट्रीम वेदर को भी सर्वाइव कर सकती है। नॉट जस्ट दैट, उसकी वहां पर जो दूध देने की यील्ड है वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। इंडिया की बात करें, इंडिया में सबसे ज़्यादा पॉपुलर है जर्सी काउस, लेकिन जर्सी काउस के केस में क्या हो रहा था, और by the way Jersey cows भी जो है वो इंडियन ओरिजिन की नहीं है, वो ब्रिटिश ओरिजिन की है। Jersey cows 20 litre per animal a day on average की यील्ड यहाँ पे दे रही थी। अगर हम लोग इंडियन ब्रीड की, Indian breed of Gir cows की बात करें, वो तो केवल 6 से 10 लीटर का ही दूध देती थी, और जर्सी और गिर काउ का जो क्रॉस ब्रीड है वो भी 8 से 10 लीटर का ही दूध दे रहा था। तो एनडीडीबी ने कहा कि हम लोग जो गिर वाले जो बुल्स हैं, जो कि आपको ब्राज़ील से देखने को मिलते हैं, वहां से उनका सीमन इंपोर्ट करेंगे, उनकी इंसेमिनेशन हम लोग इंडिया में आके करवाएंगे और उससे हमारा ये अनुमान है कि उससे जो हमारी यील्ड है बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है। देखिए, NDDB is going to use these doses एक रिसर्च प्रोजेक्ट में, जिसमें कि ब्राज़ीलियन जेनेटिक्स का इस्तेमाल करते हुए अल्टीमेटली टारगेट ये है कि लॉन्ग रन में 80 लीटर्स ऑफ मिल्क पर एनिमल को निकाला जाएगा। और ये ब्राज़ील के भी आंकड़े बताते हैं कि ब्राज़ील में भी आ, जो ये वाली, जो गिर वाली काउज हैं जो कि इंडिया ने ही गिफ्ट करी थी, वो 20 से 22 लीटर ऑन एन एवरेज तो दे ही रही हैं, कभी कभार 40 लीटर के आसपास का दूध भी वो वाली जो गाय हैं वो वहाँ पर दे देती है। ये सारी जस्टिफिकेशंस जब एनडीडीबी के द्वारा दी गई, बताया गया कि जो दूध है उसकी क्वांटिटी इतनी बढ़ सकती है, उसकी यील्ड इतनी बढ़ सकती है, तब जाकर के फाइनली ये 6-7 साल के डिस्कशन को अंजाम मिला और आज इंडिया ने ब्राज़ील से बुल सीमन को इंपोर्ट कर लिया है। टारगेट क्या है? टारगेट बड़ा सिंपल है कि हम लोग मिल्क की प्रोडक्शन को बढ़ाना चाहते हैं। हमारी मिल्क की प्रोडक्शन जो बढ़ रही है उसका पेस बढ़ तो रही है, लेकिन पेस असल में काफ़ी कम है। एफ वाई ट्वेंटी थ्री की बात करें, फिस्कल ईयर 23 की बात करें, केवल 3.8% का इंक्रीज देखने को मिला है और अभी 230.6 million tons of milk India के द्वारा बनाया गया है। लेकिन हम लोग टारगेट कर रहे हैं 330 मिलियन टन्स ऑफ मिल्क। क्यों? बिकॉज इंडिया में जो प्रोडक्शन है और जो कंजम्पशन है वो ऑलमोस्ट साथ साथ चल रही है, लेकिन अनुमान ये लगाया जा रहा है कि आने वाले टाइम में जो कंजम्पशन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है और इसीलिए हमें इसकी प्रोडक्शन को भी किसी तरीके बढ़ाना होगा। आपको याद होगा पिछले साल अगर देखिए अप्रैल 2023 में ये भी खबर सामने आई थी कि शायद से इंडिया में मिल्क क्राइसिस हो सकती है और हमें बहुत सारे जो डेयरी प्रोडक्ट्स हैं, बटर हो गया, घी हो गया, उसको शायद हम लोगों को इंपोर्ट भी कर, करना पड़ सकता है। इन्हीं सब चीज़ों को ध्यान रखते हुए सरकार के द्वारा ये वाला कदम यहाँ पर लिया गया है। कहा यह भी जा रहा है कि अभी तो हम लोग केवल बुल के सीमन को मंगवा रहे हैं, लेकिन आगे आने वाले टाइम में शायद एम्ब्रियो ट्रांसफर को भी डिस्कस किया जाएगा। ये भी स्टेटमेंट ब्राज़ील के जो डिप्लोमेट हैं एम्बेसी में, उनके द्वारा ही दिया गया है। उन्होंने बताया कि एम्ब्रियो ट्रांसफ़र तो और भी सक्सेसफुल है, क्योंकि अगर आप सीमन मंगवाते हैं तो उसके लिए आपको कम से कम एनिमल्स चाहिए जिनके अंदर आप आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन करवाएंगे, लेकिन जब आप एम्ब्रियो मंगवाते हैं तो आपको एनिमल्स भी नहीं चाहिए, तो उनका जो सक्सेस रेट है वो और भी ज़्यादा हायर माना जाता है। तो ये जब ये हो जाएगा तो उससे और भी ज़्यादा हमें सक्सेस रेट ज़्यादा देखने को मिल सकता है और अल्टीमेटली जो मिल्क की प्रोडक्शन है वो यहाँ पर बढ़ सकती है। All in all I think it's a very very positive and a brilliant step जो कि लिया गया है, एंड इस पूरे स्टेप का जो ओवरऑल इंडिया ब्राज़ील के बायलेटरल ट्रेड में भी बड़ा योगदान है, क्योंकि हमारा बायलेटरल ट्रेड अभी केवल 15.2 बिलियन डॉलर का है, लेकिन टारगेट है कि हम लोग 50 बिलियन डॉलर को टच करेंगे बाय 2030, तो उसमें भी इस कदम का एक बड़ा योगदान देखने को मिलने वाला है। आपकी दोस्तों इसको लेकर क्या राय है हमें डेफिनेटली बताएं कमेंट सेक्शन में। ऑल्सो अगर आप इंडिया की जो काउ ब्रीड्स का एरिया देखना चाहते हैं कि कहाँ कहाँ पे कौन सी काउ ब्रीड्स देखने को मिलती हैं, तो यहाँ पर देख सकते हैं। वीडियो में मैंने जिक्र किया था गिर का और कांकरेज का, तो ये दोनों आपको गुजरात में ही देखने को मिल जाती हैं। जाने से पहले बताना चाहूँगा कि हमारे जो फाउंडेशन प्रोग्राम्स हैं वो नई Delhi के करोलबाग और साथ में Mukherjee Nagar के ऑफलाइन सेंटर्स में अब देखने को मिल जाते हैं। आप वहाँ पर जाकर के इनमें एनरोलमेंट ले सकते हैं। 2025 एवं 2026 के जो फाउंडेशन प्रोग्राम्स हैं वो वहाँ पर अवेलेबल करवाए गए हैं। इतना ही नहीं, Prayagraj उत्तर प्रदेश में भी आपको यूपीएससी के साथ साथ यूपीपीसीएस के जीएस बैचेस भी अवेलेबल करवाए गए हैं, आप उनमें जाकर के भी एनरोलमेंट ले सकते हैं। किसी भी कोर्स में एनरोल करना है, नीचे आपको बिटली लिंक दिया हुआ है, वहां पर जाइए, अपनी डिटेल्स भरिए, मेरा कोड फिल इन कीजिए और हमारी टीम आपको रीच आउट करेगी। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.